Hello everyone, this is FK mech official YouTube channel. मेरा नाम है Engineer Farman Khan. तो आज की इस वीडियो में मैंने आप लोगों को refrigeration cycle के बारे में बताना है और refrigeration cycle में मैंने आप लोगों को प्रेशर वर्सेस टेम्परेचर का एनालिसिस करना है। ये मेरे पास एक refrigeration cycle है जिसमें कंप्रेसर, कंडेंसर, कैपिलरी ट्यूब और इवापोरेटर मैंने बनाए हुए हैं और इस पूरे यूनिट को मैंने अच्छी तरह से वैक्यूम किया हुआ है, आप लोग गेज पर देख सकते हैं। तो अभी इस refrigeration cycle में मैंने रेफ्रिजरेंट ऐड करना है और फिर इसके बाद हमने देखना है कि कंप्रेसर, कंडेंसर, कैपिलरी ट्यूब और इवापोरेटर में प्रेशर और टेम्परेचर का क्या क्या सीन होता है। इस ट्रेनर में आप देख सकते हैं कि मैंने कंप्रेसर की डिस्चार्ज लाइन पर एक चार्जिंग पिन लगाया हुआ है। उसके बाद कंडेंसर के आउटलेट पर फिल्टर ड्रायर से पहले एक चार्जिंग पिन लगाया हुआ है। फिर कैपिलरी ट्यूब के एंड पर जहाँ पे कैपिलरी ट्यूब ख़त्म होती है और इवापोरेटर स्टार्ट होता है, यहाँ पर भी एक चार्जिंग पिन लगाया हुआ है। और फिर इवापोरेटर के आउटलेट पर जहाँ पर कंप्रेसर का सक्शन लाइन है, यहाँ पर भी एक चार्जिंग पिन लगाया हुआ है। तो इस चारों मुकामात पर हम प्रेशर देखेंगे कि प्रेशर और टेम्परेचर का क्या क्या सीन होता है। अब यूनिट को ऑन करना है और ऑन करने के बाद यूनिट में रेफ्रिजरेंट की मिकदार पूरी की पूरी चार्ज करनी है। फिर उसके बाद हम यूनिट के अंदर प्रेशर और टेम्परेचर की एनालिसिस करेंगे। अब चार्जिंग होस लेकर कंप्रेसर की डिस्चार्ज लाइन पर लगाना है और इसको हाई प्रेशर गेज के साथ कनेक्ट करना है ताकि डिस्चार्ज लाइन का प्रेशर हम प्रेशर गेज के ज़रिए से मेज़र कर सकें। अब थोड़ी सी वीडियो को फास्ट मोड पे चलाते हैं ताकि वीडियो की साइज़ कम से कम बने। तब तक हम यूनिट के अंदर रेफ्रिजरेंट की मिकदार पूरा चार्ज कर लेते हैं। तो इस वक्त यूनिट का कंप्रेसर चल रहा है। आप लोग मल्टीमीटर पर भी एम्पियर देख सकते हैं। एक नज़र एम्पियर चेक कर लेते हैं। सो ये तकरीबन 1.0 एम्पियर यानी 1 एम्पियर का करंट इस वक्त ले रहा है कंप्रेसर। क्योंकि अभी इसमें रेफ्रिजरेंट हमने पूरा का पूरा डाला नहीं है, थोड़ा सा रेफ्रिजरेंट इसमें और भी ऐड करना होगा। जो ही हम सक्शन प्रेशर को आहिस्ता आहिस्ता बढ़ा रहे हैं, साथ में डिस्चार्ज प्रेशर भी आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा है, आप लोग देख रहे हैं। अच्छा, प्रैक्टिकल आप लोगों को दिखाने से पहले मैंने इस refrigeration cycle में आप लोगों को कुछ टेक्निकल चीज़ें बताने की कोशिश करनी है ताकि आप लोग इस refrigeration cycle को अच्छी तरह से समझ सकें। जिस तरह मैंने आप लोगों को पिक्चर में दिखाया, जो हमारा ट्रेनर है जिस जिसको हमने स्टूडेंट्स की ट्रेनिंग के पर्पज़ से बनाया है, ये बिल्कुल सेम उसी तरह एक साइकिल है जिसमें कंप्रेसर, कंडेंसर, कैपिलरी ट्यूब और इवापोरेटर मैंने इस डायग्राम में दिए हुए हैं। अब इस साइकिल के अंदर दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। अगर ये दो चीज़ें आप लोग कवर करते हैं, आप लोग समझ सकते हैं, तो यूँ समझ लें कि आपने refrigeration cycle जो है वो सीख लिया। पहला जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि कंप्रेसर जो है और कैपिलरी ट्यूब, रेफ्रिजरेंट कंट्रोल, इन दोनों का जो वर्किंग फंक्शन है ये एक दूसरे के ऑपोजिट होता है। जो काम हम कंप्रेसर से करते हैं उसी काम को हम कैपिलरी ट्यूब से दोबारा रिस्टोर करते हैं। मसलन कंप्रेसर से हमने रेफ्रिजरेंट का प्रेशर हाई करना है ताकि रेफ्रिजरेंट का टेम्परेचर हाई हो जाए। इसके अपोजिट जो कैपिलरी ट्यूब लगा होता है इसने हाई प्रेशर रेफ्रिजरेंट का प्रेशर डाउन करना है ताकि रेफ्रिजरेंट का टेम्परेचर डाउन हो जाए। ठीक है। दूसरा जो इम्पोर्टेंट वो है एवापोरेटर और कंडेंसर के दरमियान, इन दोनों का जो वर्किंग फंक्शन है ये भी एक दूसरे का ऑपोजिट होता है। इवापोरेटर का काम कि यहाँ पर जो भी इस स्पेस के अंदर चीज़ें पड़े हुए हैं या यहाँ पर एयर मौजूद है, इनसे हीट को अपने अंदर जज़ब करना है और कंप्रेसर की तरफ लेके आना है। और कंडेंसर का काम कि जो हीट कंप्रेसर से आता है रेफ्रिजरेंट के साथ, उस हीट को यहाँ से बाहर की तरफ फेंकना है। तो इन दोनों का जो वर्किंग फंक्शन है वो एक दूसरे का अपोजिट है, यानी इसने अपने अंदर हीट को जज़ब करना है और इसने अपने अंदर से हीट को बाहर की तरफ फेंकना है। ठीक है। अब मैं आता हूँ प्रेशर और टेम्परेचर का एनालिसिस करते हैं इस साइकिल के अंदर। शुरू करते हैं यहाँ से जो कंप्रेसर का डिस्चार्ज लाइन है। जब कंप्रेसर रेफ्रिजरेंट को हाई प्रेशर में डिलीवर करता है तो हाई वेपर रेफ्रिजरेंट जो है उसका प्रेशर 190 पी एस आई जी और टेम्परेचर 46 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। अब जो ही ये कंडेंसर के अंदर दाखिल होता है तो कंडेंसर का जो काम है ये तीन पार्ट्स के अंदर होता है। पहले पार्ट में जो रेफ्रिजरेंट होता है ये अपना सुपर हीट को बाहर खारिज करता है और थोड़ा सा टेम्परेचर कम हो जाता है। फिर दरमियाने पार्ट में, जिसको हम कांस्टेंट टेम्परेचर जोन भी कहते हैं, दरमियाने पार्ट में टेम्परेचर जो है वो कांस्टेंट हो जाता है और रेफ्रिजरेंट के अंदर जो हीट होता है उसका ज़्यादातर जो हीट है वो इस दरमियाने पार्ट से कंडेंसर से बाहर खारिज होता है।
फिर उसके बाद आखिरी दो तीन लाइनों में, चार लाइनों में जो सब कूल जोन जिसको कहते हैं, इसके अंदर जो रेफ्रिजरेंट लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है उसको मज़ीद ठंडा किया जाता है ताकि आगे कैपिलरी ट्यूब के लिए टेम्परेचर डाउन करने में आसानी हो। तो यूँ समझ ले कि कंप्रेसर से जब रेफ्रिजरेंट निकल रहा था तो 190 पी एस I G pressure और 46 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर था, और कंडेंसर के एंड पर थ्रू आउट द कंडेंसर जो प्रेशर था वो कांस्टेंट है, 190 पी एस I जी है, जबकि टेम्परेचर 46 से कम होकर 36 तक जो है ना ये कम हो चुका है। ठीक है, अब यहाँ से इसने कैपिलरी ट्यूब के अंदर जाना है। अच्छा, इसमें जो प्रेशर है वो कांस्टेंट है इसलिए क्योंकि थ्रू आउट द कंडेंसर हमने कोई भी ऐसा डिवाइस नहीं लगाया है जिससे कि प्रेशर बढ़ जाए या कम हो जाए, तो इसलिए थ्रू आउट द कंडेंसर जो प्रेशर है वो कांस्टेंट है। अब जो हमने कंप्रेसर पढ़ा और कंडेंसर पढ़ा, इसमें हमने दो प्रोसेस किए। कंप्रेसर में हमने प्रेशर हाई किया ताकि टेम्परेचर हाई हो जाए, और कंडेंसर के अंदर चूँकि रेफ्रिजरेंट का टेम्परेचर हाई है और एम्बिएंट टेम्परेचर लो है, तो कंडेंसर ने मजबूरन अपना जो हीट है वो एम्बिएंट को देना पड़ा, क्योंकि ये कुदरत का कानून है कि हरारत हमेशा ज़्यादा दर्जे हरारत वाली जगह से कम दर्जे हरारत वाली जगह की तरफ फ़्लो करता है। ठीक है, सो कंडेंसर के एंड पर जो रेफ्रिजरेंट हमें मिला वो प्रेशर वही कांस्टेंट था जिस तरह यहाँ पे डिस्चार्ज लाइन पे था 190 पी एस I G. Temperature में तकरीबन 10 डिग्री सेंटीग्रेड तक कमी आ चुकी है। अब आगे से हमने रेफ्रिजरेंट का प्रेशर दोबारा से कंट्रोल करना है ताकि हमारा टेम्परेचर जो है वो आगे एवापोरेटर में डाउन हो सके। सो जो ही कैपिलरी ट्यूब के अंदर लिक्विड रेफ्रिजरेंट इंटर होता है, इसका प्रेशर आहिस्ता आहिस्ता से रिड्यूस होना शुरू कर देता है। प्रेशर के साथ साथ टेम्परेचर भी जो है ना आहिस्ता आहिस्ता डाउन होता रहता है। और जो जिस जगह पे कैपिलरी ट्यूब एवापोरेटर के अंदर खुलती है, जहाँ पे स्प्रे की आवाज़ आती है, वहाँ पर रेफ्रिजरेंट का प्रेशर 10 पी एस I जी और टेम्परेचर माइनस नाइन डिग्री सेंटीग्रेड तक कम हो चुका होता है। अब देखें कि कैपिलरी ट्यूब के अंदर क्या हुआ। कैपिलरी ट्यूब के स्टार्ट पर जो प्रेशर था वो 190 पी एस I जी और टेम्परेचर 36 डिग्री सी। अब जब प्लेट के अंदर यह रेफ्रिजरेंट यानी एवापोरेटर के अंदर यह रेफ्रिजरेंट इंटर होता है, तो चूँकि रेफ्रिजरेंट का टेम्परेचर काफ़ी कम है, माइनस नाइन डिग्री सेंटीग्रेड है, और बाहर जो पड़ी हुई चीज़ें हैं यानी स्पेस के अंदर जो पड़ी हुई चीज़ें हैं इसका टेम्परेचर ज़्यादा है, तो कुदरत के कानून के मुताबिक इन चीज़ों से जो हरारत है वो प्लेट की तरफ फ़्लो करता है, और जिसकी वजह से प्लेट के अंदर का रेफ्रिजरेंट जो है उसका टेम्परेचर आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता जाता है और स्पेस के अंदर की जो चीज़ें हैं वो ठंडी होती रहती हैं।
अब जब इवापोरेटर के अंदर ये प्रोसेस हो जाता है तो थ्रू आउट द इवापोरेटर जो प्रेशर होता है वो कांस्टेंट रहता है। प्रेशर इवापोरेटर के स्टार्टिंग पर भी 10 पी एस आई जी है और इवापोरेटर के एंड पर यानी सक्शन लाइन पर कंप्रेसर के साथ 10 पी एस आई जी है, जबकि टेम्परेचर भी, टेम्परेचर जो है वो इवापोरेटर के स्टार्ट पर माइनस नाइन डिग्री सी है और इवापोरेटर के आउटलेट पर यानी सक्शन लाइन पर 17 डिग्री सेंटीग्रेड है। इसका मतलब कि टेम्परेचर इस इवापोरेटर के अंदर आहिस्ता आहिस्ता बढ़ गया। उसकी वजह क्या है कि यहाँ पर पड़ी हुई चीज़ों से इसने हीट एब्जॉर्ब कर लिया, ठीक है। तो जब यही रेफ्रिजरेंट सक्शन लाइन से कंप्रेसर के अंदर इंटर होता है तो कंप्रेसर इस पर दोबारा से वही अमल करता है कि प्रेशर को हाई करता है ताकि आगे टेम्परेचर हाई हो जाए। सो जब कंप्रेसर ये प्रोसेस कर लेता है तो इस दौरान रेफ्रिजरेंट के अंदर काफ़ी हीट एनर्जी जो है वो ऐड हो जाती है और जब ये कंडेंसर की तरफ दोबारा हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर के साथ आ जाता है तो कंडेंसर ने यहाँ पर दोनों जो हीट थे, पहला जो हीट था वो इवापोरेटर के अंदर जज़ब हो चुका था, वो भी यहाँ से बाहर निकालना है, और जो कंप्रेसर ने प्रेशर के ज़रिए से हीट ऐड किया वो भी कंडेंसर ने बाहर की तरफ निकालना है। तो ये साइकिल इस तरह बार बार रिवाइज होता रहता है। अब आते हैं प्रैक्टिकल इस चीज़ को देखते हैं कि क्या वाकई आर एक सौ चौंतीस ए का जो refrigeration cycle है उसमें ये अमल इसी तरह होता है कि नहीं होता है। तो इस वक्त हमने थर्मामीटर का सेंसर डिस्चार्ज लाइन के साथ कनेक्ट किया हुआ है, तो आप देख सकते हैं तकरीबन 45 डिग्री सेंटीग्रेड तक टेम्परेचर है। और हाई प्रेशर गेज पर देखें डिस्चार्ज लाइन पर जो प्रेशर है वो तकरीबन 177 या 178 पी एस आई जी तक है, 178 तक। 190 से इसलिए थोड़ा सा कमी क्योंकि यहाँ पर लो प्रेशर गेज पर सक्शन प्रेशर देख सकते हैं तकरीबन 7-8 पी एस आई जी में है। अब कंडेंसर के आउटलेट पर भी प्रेशर और टेम्परेचर दोनों चेक करते हैं। सक्शन प्रेशर को हल्का सा बढ़ा के 10 पी एस आई जी तक होना चाहिए ताकि हमारा जो डिस्चार्ज प्रेशर है वो तकरीबन 190 पी एस आई जी तक हो जाए। तो आप देख सकते हैं इस वक्त हाई प्रेशर गेज पर डिस्चार्ज इस वक्त तकरीबन 190 पी एस आई जी तक है, जबकि सक्शन प्रेशर 10 पी एस आई जी तक है। ये आप देखिए कंडेंसर के आउटलेट पर जो हाई प्रेशर पर आप देख रहे हैं तकरीबन ये भी 190 पी एस आई जी है। तो इसका मतलब कि डिस्चार्ज लाइन और कंडेंसर का जो आउटलेट है फिल्टर के नज़दीक, ये दोनों प्रेशर जो है ये दोनों सेम है। ये आप देख सकते हैं हाई प्रेशर गेज पर। जैसे हमने अभी refrigeration cycle का जो डायग्राम पढ़ा उसमें हमने ये कहा कि कंडेंसर के थ्रू आउट जो प्रेशर होता है वो कांस्टेंट होता है यानी सेम होता है।
अब कंडेंसर के आउटलेट पर थर्मामीटर का सेंसर लगाकर टेम्परेचर चेक करना है। सो कंडेंसर के आउटलेट पर इस वक्त जो टेम्परेचर है वो तकरीबन 36 डिग्री सेंटीग्रेड तक है। इसका मतलब कि कंडेंसर का टेम्परेचर तकरीबन 9 से 10 डिग्री सेंटीग्रेड तक डाउन हो चुका है। इस वक्त 35.5 डिग्री सेंटीग्रेड है। क्योंकि इस कंडेंसर के अंदर ना तो कोई फ़ैन लगा हुआ है, ना ही इस पर इतना ज़्यादा एयर बाहर से लग रहा है, तो इस वजह से टेम्परेचर जो है थोड़ा सा कम डाउन है। अब कैपिलरी ट्यूब के अंदर देखते हैं कि प्रेशर और टेम्परेचर पर क्या असर पड़ता है। कैपिलरी ट्यूब के इनलेट पर इस वक्त प्रेशर आप देख सकते हैं 210 पी एस I जी है, जबकि through out the capillary tube यहाँ पर आप देखेंगे प्रेशर जो है आहिस्ता आहिस्ता ड्रॉप होगा। सो ये मैंने चार्जिंग पिन लगाया हुआ है एक इवापोरेटर के इनलेट पर, यानी कैपिलरी ट्यूब के आउटलेट पर, और ये चार्जिंग होज लगा हुआ है। सो आप लो गेज पर देख सकते हैं कि लो गेज पर इस वक्त प्रेशर तकरीबन 11 पी एस I जी है। इसका मतलब कि कैपिलरी ट्यूब में तकरीबन 210 से अगर 11 पी एस I minus कर दिया जाए तो तकरीबन एक सौ निन्यानवे पी एस I जी का प्रेशर जो है ये सिर्फ कैपिलरी ट्यूब के अंदर ड्रॉप हो चुका है। सो ये आप अच्छी तरह से देख सकते हैं लो प्रेशर गेज पर, जो कि कैपिलरी ट्यूब का आउटलेट जो प्रेशर ड्रॉप है वो बता रहा है तकरीबन 11 पी एस I जी है। अब हमने कैपिलरी ट्यूब की इनलेट पर जब थर्मामीटर का सेंसर लगाया था तो उस वक्त 35 डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर था, जबकि कैपिलरी ट्यूब के आउटलेट पर आप इस वक्त देख सकते हैं जो कि तकरीबन माइनस टेन डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर इस वक्त ड्रॉप हो चुका है। कैपिलरी ट्यूब में टेम्परेचर इसलिए ड्रॉप हो चुका है क्योंकि कैपिलरी ट्यूब के अंदर प्रेशर ड्रॉप हुआ है। इस वक्त आप कैपिलरी ट्यूब के कॉइल पर फ्रॉस्ट देख रहे हैं क्योंकि ठंडक की वजह से है। ये जो आसपास कॉइल के आसपास जो हवा है इसे ये हीट जो है एब्जॉर्ब कर रहा है, और इस वजह से जो तकरीबन सात से आठ कॉइल हैं इस पर बहुत भारी फ्रॉस्ट आ चुका है, और जो ऊपर वाले कुछ ट्यूब्स हैं इन पर इस वक्त नमी आ चुकी है। इवापोरेटर में ये टेम्परेचर जो है ये और भी डाउन हो सकता था, लेकिन चूँकि ये कॉइल जो है ये खुले फ़िज़ा में लगा हुआ है और चूँकि हमारा इवापोरेटर जो है होता है वो हमेशा से सील्ड होता है, इस पर बाहर का टेम्परेचर जो है वो असरअंदाज नहीं होता। इसके बाद अभी हमने इवापोरेटर के अंदर प्रेशर और टेम्परेचर को चेक करना है। तो इसके लिए मैं डिस्चार्ज लाइन के साथ लगा हुआ जो चार्जिंग होज है उसको उतार लेता हूँ और इसको कंप्रेसर के सक्शन लाइन या जिसको हम एवापोरेटर का आउटलेट लाइन भी कह सकते हैं इसके साथ कनेक्ट करना है। तो जो मेरे पास इस वक्त नीचे गेज मैनिफोल्ड पड़ा हुआ है, इसमें जो लो प्रेशर गेज है वो एवापोरेटर के इनलेट, जबकि हाई प्रेशर गेज एवापोरेटर के आउटलेट के साथ कनेक्ट हुआ है।
तो इस वक्त आप इवापोरेटर का इनलेट और आउटलेट दोनों प्रेशर जो है वो कंपेयर कर सकते हैं, दोनों बिल्कुल सेम है, कांस्टेंट है। ये जो येलो कलर का चार्जिंग होज लगा हुआ है ये आप लोग देख रहे हैं, ये इवापोरेटर का इनलेट है, लो प्रेशर गेज के साथ लगा हुआ है। जबकि जो रेड वाला चार्जिंग होज है ये इवापोरेटर का आउटलेट है, हम देख रहे हैं ये हाई प्रेशर गेज के साथ लगा हुआ है। तो दोनों का प्रेशर जो है ये बिल्कुल कांस्टेंट है। आप गौर से देखें इसको, दोनों गेजों पर प्रेशर कितना है, तकरीबन 11 पी एस I जी है। टेम्परेचर जो है ये minus nine point six degree centigrade, तकरीबन माइनस टेन डिग्री सेंटीग्रेड तक है। ये इवापोरेटर का इनलेट है। अभी हम इसको यहाँ से हटाकर इवापोरेटर के आउटलेट यानी सक्शन लाइन जहाँ पे कंप्रेसर का है उसके साथ कनेक्ट करेंगे। थोड़ी देर के लिए इसको टेम्परेचर को सेंस करने दें। अब यहाँ पर देखें तकरीबन तीन चार मिनट के बाद ये सत्रह अशारिया दो डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर बता रहा है। इस वक्त ये सक्शन लाइन यानी इवापोरेटर का आउटलेट लाइन पर टेम्परेचर सेवनटीन डिग्री सेंटीग्रेड तक है, जबकि इनलेट पर टेम्परेचर कितना था, माइनस दस डिग्री सेंटीग्रेड। तो माइनस दस डिग्री सेंटीग्रेड से टेम्परेचर बढ़कर सत्रह डिग्री सेंटीग्रेड तक हो चुका है। इवापोरेटर का टेम्परेचर इसलिए बढ़ा है क्योंकि इसने आसपास के हवा से जो हीट है वो अपने अंदर जज़ब किया हुआ है, इसीलिए तो कॉयल जो है वो बिल्कुल ठंडा हो चुका है। जबकि प्रेशर गेज पर अगर आप प्रेशर दोबारा चेक करेंगे तो ये बिल्कुल throughout the evaporator pressure same रहेगा। अब देखें तकरीबन ग्यारह पी एस I और हाई प्रेशर गेज पर भी ग्यारह पी एस I. ये इवापोरेटर का आउटलेट है और ये इवापोरेटर का इनलेट है। अच्छा, ये जो प्रेशर और टेम्परेचर के वैल्यूज़ हैं ये इस यूनिट के लिए है। हो सकता है आपके रेफ्रिजरेटर में ये वैल्यूज़ चेंज हो, क्योंकि आपके रेफ्रिजरेटर में कंप्रेसर, कंडेंसर, कैपिलरी ट्यूब और इवापोरेटर के साइज़ जो है वो मुख्तलिफ होते हैं। सो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ चुकी होगी। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।